नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आप सभी जानते हैं कि जब भी हमारे जोड़ों में दर्द हो जाता है तो बहुत सारी परेशानियों का हमें सामना करना पड़ता है और ख़ास करके बढ़ती उम्र के साथ ये समस्या हो ही जाती है। आजकल ये एक आम समस्या बन गई है, किसी के घुटनों में, किसी की पीठ में, किसी की बैकबोन की प्रॉब्लम, बहुत सारे लोगों को दर्द की समस्या रहती है जोड़ों की। तो कैसे हम इनसे निजात पा सकते हैं, क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए, क्योंकि किन गलतियों की वजह से ये दर्द होते हैं ये भी जानना बेहद ज़रूरी है। कैसे हमें इन सब से निजात मिल सकती है, इसी से रिलेटेड आज का हमारा ये वॉइस ओवर है आप सभी के लिए। जोड़ों का दर्द शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है। काफ़ी समय बैठे रहने से, सफ़र करने से या उम्र बढ़ने से हमारे घुटने अकड़ जाते हैं या दर्द करने लग जाते हैं, जिसे हम जोड़ों का दर्द या जॉइंट पेन कहते हैं। कभी-कभी घुटनों के दर्द की वजह से पूरा पैर दर्द करने लग जाता है। जोड़ों का दर्द हमें पैरों के घुटनों, कुहनियों, गर्दन, बाजुओं और कुल्हों में हो सकता है। जब किसी जोड़ में उपसित भंग हो जाती है तो हड्डियां एक दूसरे से रगड़ खाने लग जाती है। इससे सूजन, दर्द, ऐंठन उत्पन्न होती है। आइए जानते हैं सबसे पहले तो जोड़ों के दर्द के कारण के बारे में। हड्डियों में मिनरल यानी कि खनिज की कमी का होना, अर्थराइटिस, साइटिका, कार्टिलेज का घिस जाना, खून का कैंसर होना, उम्र बढ़ने के कारण हड्डियों में मिनरल की कमी होना। अब इसके लक्षणों को जानते हैं कि कैसे जानेंगे हम कि हम इस बीमारी के गिरफ्त में आ गए हैं या आने लगे हैं। हड्डियों और जोड़ों के दर्द के लक्षणों के बारे में जानते हैं। चलने, खड़े होने, हिलने डुलने और यहाँ तक कि आराम करते समय भी दर्द होना, सूजन और क्रेप्टिस, चलने पर या गति करते समय जोड़ों का लॉक हो जाना, जोड़ों का कड़ापन खासकर सुबह में या यह पूरे दिन रह सकता है, मरोड़, वेस्टिंग और फेसिकुलेशन। अगर बुखार, थकान और वजन घटने जैसे लक्षण हों तो कोई गंभीर अंदरूनी या संक्रामक बीमारी हो सकती है। आपको डॉक्टर से बात करनी चाहिए। अब हम आपको वो नुस्खे बता रहे हैं जिसके सहारे आप अपने जोड़ों के दर्द से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहले तो हल्दी और अदरक की चाय। हल्दी और अदरक दोनों ही एंटी इन्फ्लामेटरी गुणों से भरपूर होते हैं और ये दोनों हमें जोड़ों के दर्द से भी छुटकारा दिला सकते हैं। दो गिलास पानी आपको इसके लिए चाहिए होगा, आधा चम्मच अदरक पाउडर चाहिए होगा और आधा चम्मच हल्दी पाउडर चाहिए होगा आपको। आप शहद भी ले सकते हैं मीठा के जगह पर, चीनी न डाल करके उसकी जगह पे आप इसमें शहद का प्रयोग करें। ये नुस्खा बनाने की विधि जान लेते हैं हम। दो गिलास पानी को उबाल लीजिए और उसमें आधा चम्मच हल्दी और अदरक पाउडर डाल लीजिए और इस मिश्रण को 10 से 15 मिनट तक आग पर रहने दीजिए। इसके बाद इसमें आप शहद भी डाल सकते हैं और इस काढ़े का आनंद आप दिन में दो बार ले सकते हैं। एक दिन में दो बार सेवन करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके लिए बेहतर रिजल्ट नज़र आने लगे हैं और कुछ ही दिनों में रिजल्ट आपके सामने होंगे। इसके बाद है दूसरा उपाय, मालिश से जोड़ों के दर्द का इलाज। मालिश करने से जोड़ों के दर्द को आराम मिलता है। मालिश लहसुन के तेल, सरसों के तेल या नारियल के तेल से हल्के हाथों से करना चाहिए। लहसुन से जोड़ों के दर्द का इलाज कैसे करेंगे, आइए जानते हैं। लहसुन की 10 कलियों को 100 ग्राम पानी एवं 100 ग्राम दूध में मिलाकर पकाएं। पानी जल जाने पर लहसुन खाकर दूध पीने से दर्द में लाभ होता है। 250 मिलीलीटर दूध एवं उतने ही पानी में दो लहसुन की कलियां, एक एक चम्मच सौंठ और हरड़ तथा एक एक चम्मच दालचीनी और छोटी इलायची डालकर पकाएं। पानी जल जाने पर वही दूध पी जाएं, आपको लाभ होगा। लहसुन की दो कलियां रोज सुबह खाली पेट खाएं। सरसों के तेल में लहसुन की कलियां डालकर भून लें और दिन में दो बार दर्द प्रभावित हिस्से पर इसका लेप लगाएं तथा मालिश करें। इससे, इस विधि से आपको बहुत लाभ प्राप्त होगा, आपके जोड़ों के दर्द में आपको राहत मिलेगी। इसके बाद लाल मिर्च पाउडर का प्रयोग। जी हाँ, जोड़ों के दर्द के इलाज के लिए लाल मिर्च का भी प्रयोग किया जाता है। लाल मिर्च का पाउडर भी जोड़ों के दर्द से राहत दिला सकता है आपको। एक कप नारियल के तेल को गर्म करने के बाद उसमें दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर के डाल दीजिए और इस मिश्रण को दर्द से प्रभावित जगह पर 15 से 20 मिनट लगा कर रखिए। ये विधि आपके लिए काफ़ी लाभदायी साबित होगी। जी हाँ, इसके अलावा निर्गुंडी से जोड़ों के दर्द का इलाज। निर्गुंडी के पत्तों का 10 से 40 मिलीलीटर रस लेने से अथवा सेकी हुई मेथी का कपड़छन चूर्ण तीन ग्राम सुबह शाम पानी के साथ लेने से वात रोग में लाभ होता है। यह मेथी वाला प्रयोग घुटने के वात रोग में भी लाभदायक है। साथ में वज्रासन करें तो आपके लिए और ज़्यादा लाभकारी साबित होगा। जी हाँ दोस्तों, देखा आप सभी ने, हम आप सभी के लिए जो आज औषधियाँ लाए थे ये जोड़ों के दर्द से रिलेटेड थी, क्योंकि आप बहुत सारे लोगों को इसकी समस्या होने लगी है, तो आप इससे छुटकारा पाना चाहते हैं तो ये आपके लिए बेहद ही सस्ती, सुलभ यानी कि आसानी से मिल जाने वाली होममेड रेमेडीज़ हैं, जिनके सहारे आप अपने जोड़ों के दर्द को बाय बाय बोल सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।